हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बताएंगे कि किसी भी गाड़ी के नंबर से पता कैसे करें कि इसका मालिक कौन है, ये किसके नाम पे गाड़ी रजिस्टर है। ये चीज़ आपको आज के इस वीडियो में मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाले हैं, जो कि जेन्युइन तरीका है। उस तरीके से आप बहुत आसानी से पता कर सकते हैं, सिर्फ गाड़ी के नंबर से पता कर सकते हैं कि ये गाड़ी किसके नाम पे रजिस्टर है, इसका असली मालिक कौन है। और इसके साथ ही साथ अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर है तो उससे पता कर सकते हैं कि ये किसका ड्राइविंग लाइसेंस है और ये ड्राइविंग लाइसेंस ओरिजिनल है या फिर फेक है। तो इससे आपको ओरिजिनल और फेक ड्राइविंग लाइसेंस पहचानने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा और ये भी एक जेन्युइन तरीका से ही बताएंगे आपको। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पर हमेशा लेके आते रहते हैं। और आप हमसे instagram पर जुड़ना चाहते हैं तो instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर उसका यूजर आईडी है रोहित सिंह टेक्निकल, instagram पे जाएंगे तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको आना है प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको सर्च करना है एम परिवहन। एम परिवहन सर्च करेंगे तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है और ओपन वाले बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। इसमें आपको राइट स्लाइड करते जाना है, करते जाना है। इसके बाद आपका ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें अपने हिसाब से लैंग्वेज को सिलेक्ट कीजिएगा और नीचे में कंटिन्यू का बटन है, कंटिन्यू करना है। इसके बाद आपको ओके कर देना है। और दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको साइन इन कर लेना होगा। तो साइन इन करने के लिए यहाँ पे आपको नीचे में क्रिएट वर्चुअल डीएल का ऑप्शन इस पर क्लिक करना है और माई डीएल का ऑप्शन इस पर फिर से क्लिक करना है और यहाँ यस वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर को डालेंगे। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर को नहीं डालना है, आपको आना है यहाँ पे नीचे में और देखिए लिखा हुआ है डोंट हैव एन अकाउंट, मेरे पास अकाउंट नहीं है तो साइन अप करेंगे। तो इस साइन अप वाले बटन पे क्लिक करना है। अब आपको मोबाइल नंबर को डालना है और इसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों ओटीपी भेजा जाएगा नंबर पे, उसको यहाँ पे इंटर करना है। ओटीपी को एंटर करने के बाद वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है और दोस्तों बस साइन अप हो गया। यहाँ पे आपको अपने प्रोफाइल को कंप्लीट कर लेना है। तो कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे अपने नाम को इंटर करना है। तो चलिए यहाँ से अपने नाम को लिख देते हैं रोहित सिंह। इसके बाद मोबाइल नंबर तो ऑटोफिल है और उसके बाद साइन अप वाले बटन पे क्लिक करना है। बस दोस्तों साइन अप वाले बटन पे क्लिक करते ही आपका साइन अप सक्सेसफुली हो जाएगा। तो दोस्तों अब आपको बताएंगे कि किसी भी गाड़ी के नंबर से पता कैसे करें कि ये गाड़ी किसकी है, इसका मालिक कौन है और उसका मालिक का पता भी बताएंगे। और दोस्तों इसके साथ ही साथ किसी भी ड्राइविंग लाइसेंस के नंबर से पता कैसे करेंगे कि वो फेक है या फिर ओरिजिनल ड्राइविंग लाइसेंस है, दोनों चीज़ आपको अभी आप बताने वाले हैं।
तो सबसे पहले यहाँ पे डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड के बगल में आपको आरसी डैशबोर्ड है। आरसी डैशबोर्ड में आप अपने गाड़ी का आरसी नंबर डालेंगे। इसका मतलब नंबर प्लेट पे जो नंबर रहता है उसको पूरा डालेंगे। तो चलिए एक नंबर को फिलअप करके दिखाते हैं। दोस्तों गाड़ी नंबर को एंटर करने के बाद आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे बताया जा रहा है कि उनके सारे पर्सनल इन्फॉर्मेशन को सिक्योर एंड प्राइवेट रखा जाए। तो आपको ओके करना है यहाँ पे और ओके करने के बाद पूरा डिटेल्स यहाँ पे सामने आ जाएगा। देखिए पूरा डिटेल्स सामने आ गया। दोस्तों देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पस की वजह से ऑनर का नाम एक लेटर लिखा, फिर स्टार किया, फिर एक लेटर लिखा, फिर एक स्टार दिया, ऐसे दिया हुआ है। इसके नीचे देखिए रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी दिया हुआ है, कहाँ पे रजिस्टर है, तो नोएडा उत्तर प्रदेश में ये गाड़ी रजिस्टर है। इसके बाद व्हीकल क्लास, ये कौन सा गाड़ी है, तो एल एम वी व्हीकल है, लाइट मोटर व्हीकल। उसके बाद आरसी स्टेटस अभी एक्टिव है, डीजल गाड़ी है और कितना पुराना हो चुका है ये गाड़ी, तो दो साल चार महीना पुराना हो चुका है। रजिस्ट्रेशन का डेट, कब रजिस्टर किया, कब तक के लिए है ये वैलिड फिल, ये सब पूरा डिटेल्स आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों इसके अलावा आप किसी और भी गाड़ी का चेक करना चाहते हैं, मोटरसाइकिल हो, बस हो, ट्रक हो, कोई भी गाड़ी हो, इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, बहुत आसानी से आप पता कर सकते हैं। उसके बाद आप चलते हैं कि डीएल को कैसे चेक करेंगे कि डीएल फेक है या फिर ओरिजिनल है। तो दोस्तों इसके बाद आपको आना है डीएल डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे अपने डीएल नंबर को इंटर करना है। तो चलिए एक एग्जांपल के लिए दिखा देते हैं। तो डीएल नंबर को डालने के बाद सर्च वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे बता रहा है कि सिक्योरिटी पर्पस की वजह से अपने पर्सनल डिटेल्स को सेफ रखना है और ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस का पूरा डिटेल सामने आ चुका है। सबसे पहले तो फोटो दिया हुआ है जिसका भी ये ड्राइविंग लाइसेंस है। इसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस का होल्डर नेम, जिसका ड्राइविंग लाइसेंस है उसके नाम को पूरा क्लियर नहीं लिखा हुआ है, एक लेटर लिखा फिर स्टार, फिर एक लेटर फिर स्टार, क्योंकि सिक्योरिटी पर्पस की वजह से इसको प्राइवेट रखा गया। इसके बाद है licence authority code B R zero four, इसका मतलब ये छपरा में रजिस्टर है। इसके बाद है व्हीकल क्लास, कौन से गाड़ी के लिए ये ड्राइविंग लाइसेंस बनाया गया था, मोटरसाइकिल विथ गियर, मोटरसाइकिल के लिए है। इसके बाद किस दिन बना था, इशू डेट 2018 में बनाया गया था। किस दिन तक वैलिड है, तो 2030 तक वैलिड है। Licence authority DTO Chhapra. तो दोस्तों इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि ड्राइविंग लाइसेंस फेक है या फिर ओरिजिनल है और किसना का ड्राइविंग लाइसेंस है, बहुत आसानी से। इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, किसी का भी ड्राइविंग लाइसेंस हो इजीली चेक कर सकेंगे। दोस्तों यहाँ पे लर्नर लाइसेंस का चेक नहीं कर पाएंगे, केवल डीएल का चेक होता है, जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है उसी का। तो दोस्तों इसमें आपको कोई दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसका रिप्लाई हम जरूर करेंगे। और आप किसी अगले टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो भी कमेंट करके बताइएगा, उसके ऊपर वीडियो जरूर लेके आएंगे। और आप हमसे इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर उसके user I D Rohit Singh technical, Instagram पे जाएंगे तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों जाते जाते एक बार फिर से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।